नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट KARANN SHARMA और आज आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ जो कि है Hyundai Verna के बारे में, जो कि 2020 में अब लॉन्च हो चुकी है। इसी के बारे में आज कुछ इंजन के बारे में, इसके सेफ्टी फीचर्स, एक्सटीरियर, इंटीरियर और प्राइस के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं इस गाड़ी के जो अवेलेबल मॉडल कॉन्फ़िगरेशन इंजन है उनके बारे में बात कर लेता हूँ। सबसे पहले इसके अंदर हमें एक एक लीटर का टर्बो जीडीआई पेट्रोल इंजन मिल जाएगा, जो कि एक जाना पहचाना इंजन है और ये अभी जो है वेन्यू में भी कंपनी इस्तेमाल कर रही है, जो कि सेवन स्पीड डीसीटी के साथ है और क्रेटा में भी कंपनी ने ये दे दिया है। दूसरा इंजन इसमें कंपनी लेके आई है वही 1.5 लीटर का एमपीआई पेट्रोल सिक्स स्पीड, ये six speed manual gear box और ऑटोमेटिक दोनों के साथ आता है। ये भी वही सेम क्रेटा वाला है, बट इसको थोड़ा सा फाइन ट्यून करके इस सेडान में डाला गया है और इसको भी सिक्स स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में है। फिर तीसरा इंजन 1.5 लीटर डीजल है, जो कि you to engine है और ये सारे इंजन BS6 हैं। ये भी छः स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक में आते हैं। ताकत की इस गाड़ी की बात करी जाए तो डीजल जो ताकत बनाता है वो है 113 bhp की, जिसमें 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। पेट्रोल भी सेम 113 bhp है, बट इसमें टॉर्क कम है, 144 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। एक लीटर टर्बो पेट्रोल की अगर बात की जाए तो 118 bhp का इसके अंदर हमको ताकत मिल जाती है, जो कि एक सौ बहत्तर न्यूटन मीटर टॉर्क बनाता है। तो देखा जाए तो ये मिलते जुलते से इंजन है जो कि कंपनी क्रेटा में भी इस्तेमाल कर रही है और वही चीज़ अब कंपनी ने वरना में भी डाल दी है। बाकी तो जब इसको चलाएँगे तो इसके बारे में थोड़ा और विस्तार से बता पाएँगे। और कंपनी ने इसके अंदर बदलाव किए, व्हील बेस पहले से थोड़ा सा बढ़ा दिया है, जो कि लगभग 2600 mm के आसपास हो गया और वेन्यू से ज़्यादा ही है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसकी 45 लीटर की है और टायर साइज़ है 185 बाई 65 बाई आर 15 इंचज़ के आपको इसमें टायर मिल जाएँगे। आइए इसकी कुछ सेफ्टी फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो सेफ्टी फीचर्स में हमें जो है स्टैंडर्ड ABS plus EBD मिल जाएगा, लेकिन एसएक्स ऑप्शनल मॉडल के अंदर 6 एयरबैग्स मिल जाएँगे, आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट मिल जाएँगे, सीट बेल्ट वार्निंग मिल जाएगी, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock. ये सारे फीचर्स इसमें सेफ्टी फीचर्स हैं जो लगभग स्टैंडर्ड ही हैं और ये सारे मॉडलों में मिल जाते हैं। बाकी जो 6 एयरबैग्स हैं वो सिर्फ आपको ऑप्शनल मॉडल में ही मिलेंगे। थोड़ी सी इसकी एक्सटीरियर के बारे में बात कर लेते हैं तो एक्सटीरियर में इसमें क्वाड प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिल जाएँगे, rear combination LED tail lamp मिल जाएँगे, फ्रंट क्रोम ग्रिल मिल जाएगी, जो कि एक नया पैटर्न है डिज़ाइन का और अपने आप में एक बहुत ही खूब चीज़ है और अपने आप में बहुत अच्छी दिखती है और गाड़ी को एकदम रेजुनेटिंग और न्यू लुक देती है आगे से।
इसमें आपको फ्रंट प्रोजेक्टर फॉग लैम्प भी मिल जाएँगे। फॉग लैम्प मतलब जो अब लेंस के साथ आते हैं, जिनका जो सड़क पे थ्रो है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है और गाड़ी अपने आप में एक बहुत बेहतरीन लगती है और अच्छी रोशनी प्रदान करती है। कोई आफ्टर मार्केट के आपको इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। क्रोम हैंडल जो है वो मिल जाएँगे विद रिक्वेस्ट सेंसर, मतलब स्मार्ट कीज गाड़ी में आती है। आप जस्ट आपकी जेब में चाबी होनी चाहिए और आप जाके बटन दबाएँ और गेट खोल सकते हैं। सनरूफ भी इस गाड़ी में इंट्रोड्यूस की गई है, अब इस गाड़ी में सनरूफ भी आती है। एक और नया फीचर है जो कंपनी ने एलेंट्रा में से उठाकर अब इस गाड़ी में डाला है, वो है स्मार्ट ट्रंक। जैसे ही आप गाड़ी के से के पीछे आके उससे तीन फुट दूर हो जाएँगे और ट्रंक अपने आप खुल जाएगा। ये एक बहुत ही अच्छा फीचर है और बहुत ही उपयोगी भी है कि अगर आपके हाथ में कभी कोई भारी सामान हो तो बस जस्ट आप गाड़ी के पीछे आके खड़े हों और ये हो जाएगा। इंटीरियर के बारे में बात कर लेते हैं। Black and beige leather upholstery इस गाड़ी में मिल जाती है जो अपने आप में बेस्ट इन क्लास है और क्वालिटी आप लोगों को पता ही है कि हुंडई हमेशा अच्छे से देता ही है। Premium black and beige door trims मिल जाती हैं और डैशबोर्ड मिल जाता है। प्लास्टिक क्वालिटी बहुत अच्छी है दोस्तों, ये आपको मानना पड़ेगा हुंडई ने कहीं क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ किया हुआ ही नहीं है। बहुत ही अच्छी premium best in class quality देता है। ऑटोमेटिक इसमें क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। Touch screen with inbuilt navigation इस ऑप्शनल मॉडल में मिल जाती है, मतलब नेविगेशन इनबिल्ट है, आपको कोई अपना फ़ोन कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सिक्स स्पीकर है जो कि सिक्स स्पीकर्स हैं अच्छी आवाज़ देने के लिए, और ये जो टच स्क्रीन है वो सपोर्ट करती है एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो, इन सबको। और इसमें एक अच्छा फीचर है जो कंपनी ने दिया है वो है वेंटिलेटेड फ्रंट सीट्स, मतलब इसमें फ्रंट सीट्स जो हैं ड्राइवर की और को ड्राइवर की वेंटिलेटेड है, जिनके दोनों के ऑप्शन दिए हुए हैं। मतलब अगर आप ड्राइवर की चलाना चाहे तो वो चला सकते हैं, को ड्राइवर की चलाना चाहे तो दो, दो मतलब दोनों चला सकते हैं, ये नहीं कि आपको एक ही चलानी पड़ेगी। क्रूज कंट्रोल इस गाड़ी में दिया हुआ है, वॉइस कमांड भी इस गाड़ी के अंदर है जो कि अपने आप में एक अच्छा फीचर है। रियर एसी वेंट हुंडई ने स्टैंडर्ड से ही किए हुए हैं, आजकल अपनी हर गाड़ी में देती है। एक और जो इसमें नया फीचर आया है वो है ऑल डिजिटल स्पीडो कंसोल। जो स्पीडो कंसोल है वो कंप्लीट डिजिटल टीएफटी डिस्प्ले है और इसके अंदर जो है कोई निडल्स वगैरह का यूज़ नहीं है, ये कंप्लीट डिजिटल है। और इसमें जो जो फंक्शन सपोर्ट करते हैं, एक तो ये माइलेज दिखाएगा, कंपास इसके अंदर होता है, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी ये गाड़ी आपको दिखाएगी ऑप्शनल मॉडल में। दूसरी चीज़ इसमें जो last but not the least एक स्मार्ट की भी दी गई दी गई है जो कि आई ब्लू की टेलीमेटिक ऐप को भी सपोर्ट करती है, जैसे कि इसके अंदर बर्जलर अलार्म सिस्टम भी है, ताकि मतलब ये भी एक आई ब्लू का ही एक पार्ट है, मतलब पैनिक अलार्म गाड़ी करेगी जब गाड़ी को कोई अनऑथराइज एंट्री करने की कोशिश करेगा। प्राइस की इसमें बात कर ले तो ये जो है एक्स शोरूम दिल्ली में स्टार्ट हो जाती है दस लाख छियासठ हज़ार से पंद्रह लाख दस हज़ार तक, जो कि इसका एक्स शोरूम है। वेरिएंट वाइज रेट वेरी करते, प्लस स्टेट वाइज भी रेट वेरी करते। अपने अपने स्टेट में कृपया आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको एग्जैक्ट रेट कमेंट में दे दूंगा।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।